हेलो दोस्तो मैं हूँ विशाल आप देख रहे हो वीटेश चैनल दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम फोन चार्ज करते वक्त कौन-कौन सी गलतिया करते है जिसके वज़े से हमारे फोन का परपामांस कम हो जाता है बैटरी लाइफ कम हो जाती है और हमें फोन दिन में दो बार या तीन बार चार्ज करना पड़ता है अगर आप भी ऐसी गलतिया करते हो तो ये वीडियो देखिए और अपने गलतियों को सुदारे ताकि आपके फोन का परफॉमंस बड़े और आपके फोन की बैटरी लाइफ भी अच्छी हो जाए तो दोस्तो सबसे पहली और बड़ी गलती हम ये करते हैं कि हम हमारा मोबाइल किसी भी चार्जर से चार्ज करते हैं दोस्तों आज कल हमारे गर में सभी के पास मोबाइल होते हैं और उनके अलग-अलग चार्जर होते हैं तो दोस्तों हम करते क्या है क कोई भी चार्जर लेते हैं और हमारा फॉन चार्ज देते है उस से तो दोस्तो ऐसा कभी न करें आपके फॉन के साथ जो चार्जर मिला है कमपनी का उसी से आप फॉन को चार्ज किजिए इससे होगा यह कि आपके बैटरी को सही सप्लाइZY मिलेगा सही करेंट मिलेगा और बैटरी लाइफ काफी अच्छी रहेगी और इससे आपका फोन का परफामंस भी अच्छा रहेगा तो कभी भी अलग मॉबाइल चार्जर से मॉबाइल को चार्ज ना करें और दोस्तो दूसरी गलती हम यह करते है कि हम जब भी मॉबाइल चार्जिंग पे लगाते है तो उस पे गेम खेलते है गाने सुनते है या वीडियो देखते है तो ऐसी गलती कभी ना करें जिसकी वज़े से आपकी मॉबाइल की बैटरी जल्दे चार्ज नहीं हो पाएगी औ और उसका performance भी कम हो जाएगा उसे charging के लिए भी काफी समय लगेगा और बैटरी ज्यादा देर तक charger से connect रहने से बैटरी की लाइब भी कम हो जाएगी तो ऐसा ना करें आप कभी कभी भी mobile को चार्ज करते समय उसे on ना रखे और जब आप mobile चार्ज करोगे तो हो सके तो उसको airplane mode में डालके offline mode में करके mobile को चार्ज करें इससे होगा यह कि आपका mobile जल्दी चार्ज होगा और उसकी battery life भी अच्छी मिलेगी दोस्तो तीसरी गलती हम यह करते है कि अगर हमारे mobile charger की charging cable खराब है तो हम बजार में जाके कोई भी साधारन charging cable लेकर आते है जो कि बहुत ही घटिया quality की होती है जिससे आपको mobile जल्दी चार्ज नहीं हो पाएगा और वो काफी समय लेगा चार्ज होने के लिए अगर आपको mobile एक घंटे में चार्ज होता है और आप market का कोई भी साधारन सा wire यूज करोगे charging के लिए तो आपके mobile को charge होने के लिए 2-3 घंटे लग जाएंगे तो दोस्तो कभी भी आप market से अगर wire लेते हो तो वो अच्छे quality की ले और साधारन wire का use कभी भी ना करे mobile चार्ज करते वक्त हम चोथी गलती ये करते है कि हम हमारा mobile charging को लगा देते है लेकिन उसके उपर ध्यान नहीं देते कि बैटरी कितना परसेंट चार्ज हो चुकी है हमारी बैटरी 100% अगर चार्ज हो जाती है तो उसे disconnect करना ज़रूरी है लेकिन हम ऐसा नहीं करते और हमार ध्यान रखना होगा कि हमारी बैटरी ज्यादर ज्यादा 90% या 95% तक चार्ज होनी चाहिए दोस्तो और आपका mobile अगर fast charging को support नहीं करता तो आप उसके साथ fast charging का charger लगा के बैटरी कभी पी चार्ज ना करे इसका सीधा असर होगा आपके battery पे और आपके battery जल्दी खराब हो स इससे आपकी battery की live बढ़ेगी और आपको performance काफी अच्छा मिलेगा तो दोस्तों यह थी कुछ tips mobile charging के बारे में अगर आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को subscribe करो like करो share करो मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए